Hello Everyone, Welcome to Study Zone इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे KVS के एक्जाम में पूछे गए GK, Current Affair, Reasoning Ability और Computer Literacy के Questions ये Questions KVS PRT के एक्जाम में पूछे गए हैं और ये एक्जाम हुए 22 December 2008 रखो और ये एक्जाम Morning Shift वाले पेपर का है और आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट्स मिलीकर जोर बताया करें और साथ ही आप Study Zone को सबस्क्राइब जोर दबाएं नोटिफिकेशन बेल का बटन दबाने से हमारी वीडियो अपलोड होते ही आप तक जल से जल पहुंच जाएगी इसमें सरू करते हैं सबसे पहले सरू करते हैं जीके और Current Affairs के Questions इसमें पहला Question है कि Goods and Service Tax यानि माल और सेवा कर भारत में कब परारम किया गया तो माल और सेवा कर भारत में परारम किया गया जुलाई 2017 में तो थर्ड इसमें आपका Correct answer आएगा Next Question है दिल्ली की सुरक्षा प्राचेर में निन में से कौन सा इबने पतुता के द्वारा सबसे उत्तम दर्वाजा बताया गया तो यह दर्वाजा बताया बताया गया बदायू दर्वाजा तो Second इसमें आपका Correct answer है Next Question है भारत में वे कौन सा राजय है जिसने सवपर्थम राजय के सभी गरों की छतों पर वर्षा जल संचयन यानी रेट वाटर हर्वेस्टिंग यानी वर्षा के जल को एकटा करने की संरचना का निर्मान अनिवारे कर दिया तो इसमें आपका अंसर आएगा वे राजय है तमिलनाडू राजय है तो चिप का अंदलन उत्रप्रदेश राजय से संबन दिता है और उत्रप्रदेश राजय से अलग होकर बनाए उत्राखंड जो आपका मेंली चिप का अंदलन था उत्राखंड राजय में तो इसमें आपका अंसर आएगा उत्राखंड राजय है नेंक्सーー कुछन है बंगलादेस के ग्रामिट बैक का संस्तापक कौन है??? तो बंगलादेस के ग्रामिट बैक का संस्तापक है doit मुंध्यूनियूस तो फर्स्ट इसमें आपका correct answer आएगा नेक्स्ट कुछन है 2017 का ग्यानपीट सम्मान किसे परदान किया गया है तो जो 2017 का ग्यानपीट सम्मान परदान किया है किर्शना सोबती को नेक्स्ट कुछन है निमलिकित में से कौन सी नदी चीन भारत और बांगलादेश से उकर बैती है ब्रह्मपुत्र न दिये तो फॉर्थ इसमें आपका correct answer आएगा नेक्स्ट नेमलेकित में से कौन सा अव शेक्षपन या वर्षण का रूप नहीं है यानि वर्षा का रूप नहीं है तो इसमें आपका अंसर आएगा दीपा कर्माकर ने मरसिव तुर्की में जुलाई 8, 2018 को जिमनास्टिक वर्ड चैलेंज कप में सवन्ड पदक जीता है यानि गोल्ड मेंडल जीता और उन्होंने किस इवेंट में ये जीत असिल की तो इसमें अंसर आएगा उन्होंने वर्ड इवेंट में ये जीत असिल की आप current affair और GK के question को ध्यान से पढ़ा करें अगर current affair के question इस paper में पूछे गए हैं तो most expected है यही questions आपके बार-बार कई exams में repeat होते हैं तो इसलिए आप इन questions को बिल्कुल ध्यान से पढ़ा करें जैसे next question में आपका पूछा जा सकता है कि दीपा करमाकर ने Gymnastic World Challenge Cup में कौन सा medal जीता है तो इन्होंने gold medal जीता है और कौन से event में जीता है ये आपका पता लग गया world event में जीता है तो इन questions को आप ध्यान से देखा करें ये आपके जो है repeat होते रहते हैं अलग-अलग exams में next question है निमलिकित में सिक्किस देश ने 2018 में एशाई खेलों की मेजबानी की तो 2018 की एशाई खेलों की मेजबानी की गी थी Indonesia country के दोआरा और ये इंडोनेशिया की राजदानी जकारता और पॉलंबेक सहर में आईजित किये गए थे यानि दो सहरों में ये आईजित किये गए थे next question है आपके आते है reasoning ability के तो इसमें आपका पहला question है किसी 8 cm x 48 cm x 16 cm वाले आकार की सोने की इट को पिंगला कर गन क्या करती है यानि एक cube बनाये जाता है आपका एक कुबोईड है जिसकी dimension दे रखे इसको पिंगला कर एक cube बनाये जाता है और आपको बताने कि इस cube की बुजा किसके बराबर होगी तो इस cube की बुजाओगी आपकी 24 cm के बराबे तो first इसमें आपका correct answer आएगा Next question है कोई वेक्ति गंटागर के निकट खड़ा है यदि वे दक्सिंट के ओर चलकर P बिंदू पर पहुंचता है जो गंटागर से 8 km के दूरी पर है और वे P बिंदू के दाई के ओर मुड़ जाता है और 6 km के ओर चलता है और Q point पर पहुंच जाता है और फिर वे दाई मुड़ जाता है और R point पर पहुंच जाता है जो कि 10 km दूरी पर है Q से और फिर वे दाई मुड़ जाता है और S point पर पहुंच जाता है जो कि 6 km दूरी पर है तो आपको बताना है कि starting से यह किस direction में और कितनी दूरी पर है तो यह आपका 10 है 10 में से 8 गया 2 तो 2 km उत्तर की तरफ है तो second इसमें आपका correct answer आएगा Next question है नीचे दियेगे 4 सब्दों में से एक सब्द अन्य 3 से 20 है उस विशन सब्द को चुनिए तो इसमें आपका answer आएगा सफेद तो first इसमें आपका correct answer आएगा बाकि लाल, पीला और नीला यह आपके primary colors में आजाएंगे Next है इंदर एक पुरूस तता सहेज एक स्त्री है सहेज की माता इंदर की माता की बहन की बेटी है तो इसमें आपका बताना है सहेज का इंदर से क्या संब्द है तो इसमें आपका answer आएगा सहेज इंदर की बतीजी है तो second इसमें आपका correct answer आएगा Next आपको बताना है कि यह आपके दो आकर्तिया दी हुई है तो आपको जो इन दोनों में relation है वही आपके option में कौन से आकर्ति में relation है यह आपका triangle बना हुआ है यह triangle आपका भार आ गया ऐसी ही आपका circle बना हुआ है circle आपका भार बना दिया गया तो fourth इसमें आपका correct answer आएगा next question है यह आपके 5 words दिये हुए यह आपको dictionary के साब से जचाने है और आपको बताना कि तीसरे स्थान पर कौन सा word आएगा तो इसमें तीसरे स्थान पर आएगा heating word तो first इसमें आपका correct answer आएगा next यह आपको यह आपका दिया हुआ है इसकी mirror image बनानी है तो mirror image आपकी जो है यह इस परकार की बनेगी तो इसमें आपका correct answer आएगा first next है 8 cm बुजावाले किसी गन को यानि cube को सभी बुजाव को लाल रंग से रंग दिया गया अब इसे परतेक 2 cm की बुजावाले छोटे छोटे गनों में काटा गया इनमें से कितने छोटे छोटे गनों की एक या अधिक बुजाव का रंग लाल से रंगा गया तो इसमें आपका अंसर आएगा 56 का तो 56 इसमें आपका correct answer आएगा यानि 8 आपके ऐसे बचगे जिनका जो unpainted है जिन पर कोई भी paint नहीं हुआ next question है अगर आप princes को इस परकार से लिखते हैं तो spice z को किस परकार से लिखेंगे यह आपको बताना है तो fourth इसमें आपका correct answer आएगा next question जैसे एक दो तीन का सम्मद एक चार नो से हैं वही सम्मद आपको तीन चार पाच का बताना है तो एक का square एक दो का square चार तीन का square नो ऐसे ही तीन का square नो 4 का square 16 5 का square 25 तो second इसमें आपका correct answer आएगा next आपके computer literacy के questions है बहुत important questions है इसको शुरू करते हैं सबसे पहला MS word में theorosis tool का उप्योग किसके लिए किया जाता है तो theorosis tool का उप्योग किया जाता है समानार्थी और willom सब्दों के लिए यानि synonyms और antonyms words के लिए तो second इसमें आपका correct option आएगा next question है निमलिकित में क्या समानता है यानि facebook, twitter, instagram और pinterest इनमें क्या समानता है तो ये सभी social networking site हैं तो second इसमें आपका correct answer आएगा next question है किरतरिम ग्यान निमलिकित में से किस के लिए विज्यान तथा answering है आपका पहला point है बुद्धी मता पूर्ण मशीने बनाने के लिए मानव की तरह सोचने वाले computer बनाने के लिए तो दोनों आपके correct हैं तो इसमें आपका answer आगा A और B दोनो next question है निमलिकित में से कौन सा font effect ms powerpoint font dialogue box में उपलब नहीं है तो आपको नहीं है बताना है shadow होता है strike through होता है underline होता है तो emboss नहीं होता तो fourth इसमें आपका answer आजेगा next है ms office में formatting tool bar पर font size tool में 8 सबसे छोटा होता है तथा बहतर सबसे बड़ा font size उपलब दोता है तो आपका first इसमें आपका correct answer आएगा कई बर आपसे पूछ लिया जाता है कि भी इसमें minimum कौन सा होता है तो minimum 8 होगा maximum कौन सा होता है तो बैतर होगा तो ये range आपको याद रखनी है next question की बात करें thenix अंचालन के लिए laptop पर आमतोर पर प्रयुक्त होने वाले input device कौन से है तो आमतोर पर प्रयुक्त किया जाते है keyboard और mouse input के लिए तो first इसमें आपका correct answer आएगा next है एक slide के जाने और दूसरी slide के आने के मद्या motion effect डालने के लिए निमलिकित में से किस विशेस्था को प्योग किया जाता है तो यह किया जाता है slide transition तो third इसमें आपका correct answer आएगा next है निमलिकित में से कौन सी भारतिय आइटी कमपनिया है तो भारतिय आइटी कमपनिया है HCL और TCS तो second इसमें आपका crack answer आएगा आपको दोनों भारते कंपनिया बतानी है HCL इसमें भी है लेकिन ये भारती है लेकिन Intel आपकी American कंपनिय है ऐसी डेल भी आपकी American कंपनिय है इसमें Intel आगया है ये आपकी American कंपनिय है तो second इसमें आपका correct answer आएगा Next question है निमलिकित यूगम दिये गए है वाइफाई मोडम, क्रॉम केबल, फाइल हार्ड ड्राइव, चार्जिंग केबल निमलिकित में से कौन सा यूगम 6 से 20 है तो आपका जो है क्रॉम केबल से संबंदित नहीं है तो इसमें आपका answer आएगा first cable b Next question है किस document MS office में डाटा को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए निमलिकित में से किस विकल्प का उप्योग किया जाता है तो यानि डाटा को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए पहले cut किया जाता है और उसके बाद दूसरे स्थान पर paste किया जाता है तो इसमें आपका answer आएगा cut web paste तो second इसमें आपका correct answer आएगा और आप KVS के लिए जो आपके subject concern question पूछे गए थे उसकी वीडियो आचुकी है इसलिए आप उस वीडियो को भी जोड़ देखे और study zone की वीडियो के देखने के लिए आप सभी का दन्यवाद आप हमें WhatsApp ग्रूप पर भी follow कर सकते हैं यह हमारा WhatsApp ग्रूप नंबर है 946-787-2724 आप इससे जुड़ सकते हैं और study zone की latest videos पा सकते हैं Thank you